Welcome back to Rasila Ki Rasoi. Rasila Ki Rasoi में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं मार्केट जैसा पनीर की रेसिपी लाई हूँ। पनीर बहुत सारी रेसिपी में यूज होता है। सही तरीके से अगर हम घर पे बनाएंगे तो बहुत ही स्पॉन्जी और बहुत ही अच्छा पनीर हम घर पे बना सकते हैं। तो रेसिपी शुरू करते हैं। तो पनीर बनाने के लिए पहले मैंने एक लीटर से ऊपर थोड़ा दूध लिया है। फुल फैट मलाई वाला दूध है। दूध हल्का हल्का गर्म हो चुका है तो उसमें हम डालेंगे सिरका, सिरका यानी विनेगर। तो उसमें हम थोड़ा थोड़ा विनेगर डालते जाएंगे और हम हिलाते जाएंगे ताकि पनीर एकदम अच्छा बने। जब दूध में हम सिरका डालें तभी खास ध्यान रखना है, पन-, दूध को अच्छे से हिलाते जाना है। सिरका डालते वक्त बिल्कुल दूध को ऐसे नहीं छोड़ना है, अच्छे से हिलाते हुए ही इसमें सिरका ऐड करना है। अगर आपको पनीर की क्वांटिटी ज़्यादा बनानी है तो आप ज़्यादा दूध ले सकते हो, तो सिरका भी उसे डबल करना होगा। इसको थोड़ी देर ऐसे ही हिलाएंगे तो आप देख सकते हो दूध और पनीर अलग हो रहा है और हमें थोड़ी और हिलाने की ज़रूरत है ताकि अच्छे से पनीर अलग हो जाए और जो अच्छे से पानी ग्रीन कलर जैसा दिखेगा तब तक हमें इस गैस को बंद नहीं करना है और हिलाना है। पनीर एकदम अलग हो चुका है तो हम गैस को कर देंगे बंद। तो अब एक हम बर्तन लेंगे, उसमें एक छन्नी वाला बर्तन रखेंगे और उसमें एक कॉटन का कपड़ा रखेंगे। तो अब इसमें हम इसे डाल देंगे और इसमें हम अभी थोड़ा पानी डाल के इसके अंदर हम डाल देंगे ताकि खट्टापन हो वो निकल जाए। अब हम चारों तरफ से कपड़ा उठा के पानी को निकाल देंगे और इसे एक प्लेट में ले लेंगे। अब इसके ऊपर एक छन्नी वाला प्लेट रखेंगे और उसके ऊपर हम ये पनीर वाला पोटली रख देंगे। उसके ऊपर पानी भरा एक बर्तन रख देंगे ताकि अच्छे से वजन हो जाए और चार से पाँच घंटा तक हम ऐसे ही इसे छोड़ देंगे।
ताकि पनीर एकदम अच्छे से सेट हो जाए। अब चार से पाँच घंटा हो चुका है तो इसका ऊपर जो बाउल में पानी रखा है उसे हम हटा लेंगे और पोटली को खोल के देखेंगे कि पनीर सेट हुआ है कि नहीं। तो देखिए एकदम पनीर अच्छे से बन चुका है। तो हम ये सारी चीज़ हटा लेंगे और पनीर को अच्छे से कट करेंगे। आप चाहे उतना मन चाहे डिजाइन में कट कर सकते हैं। तो हम पनीर को अच्छे से कट करेंगे। जो बाज़ार में महँगा मिलने वाला पनीर हम घर में आसानी से और कम रेट में बना सकते हैं। तो आप भी घर पे ट्राई कीजिए इस तरह का पनीर बनाने का और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप भी बनाते हो कि नहीं और आपका पनीर कैसा बना है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो देखिए कितना स्पॉन्जी स्पॉन्जी पनीर बनके रेडी हो चुका है। मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरी चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि नेक्स्ट वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिले। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।